चलिए बताइए खुशी, किस पॉइंट पे डाउट है आपका?
सर ये लास्ट वाला कैसे करा है?
लास्ट वाला आप ये रेट पूछ रहे हो?
जी सर, रेट और ये लेबर our.
Our देखो, चलिए हमारे न्यू चैप्टर का नाम क्या है sir? Budgeting and budgetary control. ये यूनिट नंबर वन टू में है, ये यूनिट नंबर नहीं वन में ही है, वन का ही पार्ट है ये, और इसमें से भी क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है। तो Budgeting या Budgetary Control होता क्या है हम देखते हैं फटाफट से, फिर आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले वर्ड है हमारा Budget. Budget, Budget का एकदम सिंपल मीनिंग में देखो तो इसका मतलब होता है अंदाजा, ठीक है। और एक होता है हमारा एक्चुअल, जो होता है हमारा रियल, मतलब कि सही, अंदाजा नहीं होता। अब आप सभी मान लेते हैं कि एक अपने नंबर की बात करते हैं एग्जाम में मार्क्स, आप सभी ने सोचा कि यार इस बार तो मुझे अच्छे नंबर लाना है और मुझे 80% तो कम से कम लाना ही लाना है। एक आपने टारगेट सेट किया कि मुझे 80% लाना ही लाना है, तो that is budget. लेकिन रियलिटी में आपके हो सकते हैं कि आपके 75% भी आए और पॉसिबल है कि आपके 85% भी आ जाए, तो ये है एक्चुअल। तो हम ना हर चीज का, मैंने देखो बड़ा सिंपल सा एग्जांपल लिया आपके मार्क्स का, तो आप लाइफ में हर चीज का एक Budget बनाते हो और वो Budget के अकॉर्डिंग ही अपना सारा काम स्टार्ट करते हो, क्योंकि आपने एक टारगेट सेट किया, उसी टारगेट के हिसाब से करोगे। तो सर हम Budget एंड Budgetary Control में किस किस चीज की Budget करेंगे, बात करेंगे। तो कुछ चार या पांच पॉपुलर हमारी चीजें हैं, उनके ऊपर हम बात करने वाले हैं। बेसिकली किस किस पे टारगेट फिक्स करेंगे हम। तो अगर मैं Budget की बात करूं, Budgetary Control, तो हम बेसिक बेसिक चीजें किस किस पे हम देखेंगे। हालांकि सिलेबस में तो बहुत सारी चीजें बताई गई हैं कि ये है, ये है, ये है, ये है, लेकिन जो मेन इंपॉर्टेंट Budget है जो कि हमें पढ़ना होता है और जिस पे हमारे एग्जाम में भी क्वेश्चंस होता है और जो हमें समझना चाहिए। सबसे पहले देखेंगे हम Flexible Budget.
Flexible budget. Flexible budget के बाद हम देखेंगे प्रोडक्शन बजट या देखेंगे हम कैश बजट। कैश बजट करने के बाद हम देखेंगे प्रोडक्शन बजट। प्रोडक्शन बजट करने के बाद हम देखेंगे परचेज बजट। परचेज बजट के बाद यही हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके अलावा अदर लिख देता हूं, अगर कोई बजट आया बीच में क्वेश्चन करते हुए तो हम अदर बजट के ऊपर पूरा डिस्कशन कर लेंगे। ये हमारा कुछ बजट एंड Budgetary Control है। अब सर Flexible Budget का मतलब क्या है? फिक्स बजट भी होता है लेकिन फिक्स बजट का कुछ है नहीं। Flexible Budget का मतलब अपने खर्चों को लेके, खर्चों को हम तीन भाग में बांट देंगे। अपने एक्सपेंस, ये बजट बेसिकली आपको एक्सपेंस से रिलेटेड कैसे करा जाता है काम वो सिखाया जाता है। ये बजट बनाया जाता है एक्सपेंस को लेके। एक्सपेंस आपको अच्छे से पता है कि भैया तीन दो तरीके के होते हैं, फिक्स और वेरिएबल। लेकिन यहाँ पे एक्सपेंस तीन तरीके के होंगे। एक होगा हमारा वेरिएबल एक्सपेंस जिसे वेरिएबल कॉस्ट कहेंगे, एक होगा सेमी वेरिएबल और एक होगा हमारा फिक्स्ड। सर वेरिएबल एक्सपेंस कौन सा होता है? जो कि यूनिट को जितना ज्यादा बेचोगे उसके हिसाब से बढ़ता जाए। जैसे एक यूनिट बेचोगे तो एक यूनिट का खर्चा, दो यूनिट बेचोगे तो दो यूनिट का खर्चा, दस यूनिट बेचोगे तो दस यूनिट का खर्चा। तो यूनिट के हिसाब से वेरिएबल। सेमी वेरिएबल क्या होता है? सेमी वेरिएबल मतलब कुछ पार्ट फिक्स होता है और कुछ पार्ट वेरिएबल। जैसे बिजली का बिल अगर आप यूज भी ना करो ना तो एक सर्टेन फिक्स जो इलेक्ट्रिसिटी बिल का चार्ज है वो आएगा आएगा, उसके बाद जितना कंजम्पशन करोगे उसके हिसाब से चार्ज आएगा। फिक्स क्या होता है हमारा? वो खर्चा होता है जो इरिस्पेक्टिव ऑफ लेवल कभी भी हमारा चेंज नहीं होता, वो हमेशा फिक्स रहता है। तो इसमें खर्चों को कैसे करें, इन सभी खर्चों को हम सेपरेट सेपरेट करके टोटल करके हमें एग्जामिनर को बताना है हमें टोटल कॉस्ट क्या आ रही है इस बजट में। और बजट बेसिकली है क्या, अंदाजा है कि इतना खर्चा हो सकता है, ऐसा नहीं होगा कि इतना खर्चा हो गया और बजट बनाओ, हो सकता है। और उसके ऊपर फैसला बताना है कि भैया हम कितने परसेंट कैपेसिटी पे काम करें तो जो कि हमारे लिए बेस्ट रहेगा। हम देखेंगे धीरे धीरे। कैश बजट, कैश बजट में हमारे पास कितना कैश फ्लो होना चाहिए।
कितने पैसे हमेशा होने चाहिए हमारे दुकान में एक बिजनेस करने के लिए। जैसे होता है ना कि भैया सौ रुपए तो हमारे दुकान में खुले होने ही चाहिए सुबह सुबह दुकानदारी करने के लिए, तो एक ऐसे बजट बनाते हैं कि कितना पैसा हमें महीने में या साल में चाहिए। प्रोडक्शन, कितना माल तैयार करें हम ताकि हमारे बिक जाए, यानी दस यूनिट। अब हमने बजट नहीं सोचा तो उसके हिसाब से हमने अंधाधुंध माल बना लिया तो वेस्टेज ही हो जाएगा हमारा। परचेज, कितना सामान हम एक बार में खरीदे जो कि हमारा नुकसान ना हो। जैसे ईओक्यू था, ईओक्यू क्या था, this is a purchase budget था एक तरीके से। अदर कुछ सेल्स बजट आ सकता है, मास्टर बजट आ सकता है, इस टाइप का। तो हम पहला देखेंगे that is flexible budget. Flexible budget sir flexible budget को तीन हिस्सों में जैसे कि अभी मैंने बताया बांटा गया है, उसी को मैं बांट के दिखा देता हूं। करना कैसे है वो देख लीजिए, फिर हम क्वेश्चन भी देखेंगे तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, क्योंकि इस चैप्टर के अंदर जब मैं क्वेश्चन करूंगा तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, थ्योरी का पार्ट पहले समझाऊंगा तो नहीं आता जल्दी समझ में। सबसे पहले आएगा हमारा वेरिएबल कॉस्ट, फिर आएगा हमारा सेमी वेरिएबल कॉस्ट, फिर आएगा हमारा फिक्स कॉस्ट। अब यहां पे हम काम कर सकते हैं अस्सी परसेंट, नब्बे परसेंट, हंड्रेड परसेंट और ये पर्टिकुलर, ये पर्टिकुलर। अगर हम देखें हमारा वर्क करने का, काम करने का ना, वर्क करने का कैपेसिटी होगा, वर्क करने का एक कैपेसिटी होता है। सर वर्क करने का क्या कैपेसिटी होता है, जैसे कोई भी मशीन होता है ना, उससे हम इतने यूनिट मैन्युफैक्चर कर सकते हैं, एक लिमिट होता है, हजार यूनिट, दो हजार यूनिट, पांच हजार, इससे ज्यादा आप बना ही नहीं सकते, आप चौबीस घंटे भी चला लो। तो उस सिचुएशन में उसको कैपेसिटी बोला जाता है। जैसे मैंने कहा कि मैंने एक मशीनरी जो है मेरे पास या मेरे फैक्ट्री के अंदर जैसे मान लो सिंपल सा है, कैपेसिटी की बात करूं तो जहां मैं जैसे ऑफलाइन क्लास ले रहा हूं तो यहाँ पे मान लो कि 30 बच्चे बैठने की कैपेसिटी है और मैं क्या 70 यहाँ पे बिठा सकता हूं? नहीं बिठा सकता। तो मैक्सिमम कैपेसिटी कितनी है? 30। उससे कम हो सकता है, उससे ज्यादा तो नहीं हो सकता। तो फैक्ट्री की एक कैपेसिटी है, मान लो मैं कहूं कि मेरा 1000 यूनिट बनाने का कैपेसिटी है। कितने यूनिट बनाने का कैपेसिटी है? 1000 यूनिट। तो 1000 यूनिट बनाने का कैपेसिटी, फुल कैपेसिटी यानी 100% कैपेसिटी पे जब मैं काम करूंगा तो मेरा 1000 यूनिट बनेगा। मैं आपसे जानना चाहता हूं, बताओ अगर मैं 70% पे काम करूं, 70% पे काम करूं तो बताओ कितने यूनिट बनाऊंगा मैं? तो आपका जवाब होगा सर 70% पे काम करोगे तो यानी सिंपल सी बात है कितने यूनिट। अगर मैं आपसे पूछना चाहता हूं, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि अगर मैं 45% कैपेसिटी पे काम करूंगा तो जल्दी जल्दी कमेंट में बताओ कितने यूनिट बनाऊंगा मैं, कितने यूनिट बनाऊंगा मैं, फटाफट कमेंट में बताइए कि अगर मैं 45% कैपेसिटी पे काम करना चाहता हूं तो कितने यूनिट बनाऊंगा। तो जवाब है सर 450 बनाऊं। अगर मैं 90% कैपेसिटी पे काम करना चाहता हूं तो बताओ कितने बनाओगे, बताओ कितने बनाऊंगा मैं 90% पे। तो आपका बहुत सिंपल जवाब होगा that is आपका 900। यानी सर अगर हमें आप 100% कैपेसिटी बता दो तो तो बड़ा आसान है कि हम आपको हर चीज एकदम दूध का दूध एकदम फटाफट से बता देंगे कि इतने परसेंट होगा। लेकिन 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 सपोज करो, ध्यान देना, मैं कुछ बातें जो बताने वाला हूं, ये मान लो मैंने हटा दिया, ये मैंने हटा दिया। अब सपोज करो आपके पास 1000 यूनिट है ही नहीं, और अब मैं जानना चाहता हूं, और मैं और भी चीजें हटा देता हूं आपके लिए, ये भी हटा दिया, समझिएगा बात को। अब मैं जानना चाहता हूं कि बताओ 60% कैपेसिटी पे कितना बनाएंगे। हालांकि आपको पता है कि 1000 से ही निकल रहा है तो आप फट से जवाब 600 दे दोगे, लेकिन इसको कैलकुलेशन कैसे करोगे? आपको एक अगर लेवल दे दे तो आप कैसे निकालोगे? आप निकालोगे सिंपल भैया 700 यूनिट, ये है 70 पे और पूछ 60 पे रहे हो, तो देखो जवाब आ गया हमारा, समझे? यानी जरूरी नहीं है कि आपको 100% पता हो। डिवाइड हमने जितने परसेंटेज था डिवाइड किया, इनटू में जितने की रिक्वायरमेंट है उससे इनटू कर दिया हमने। तो यानी अगर मैं आपको 1000 यूनिट बता रहा हूं और ये 100 परसेंट कैपेसिटी की बात बता रहा हूं, तो इससे तो बड़ा ही आसान है, चाहे आप 45 निकलवा रहे हो मेरे से तो मैं 450 बता दूंगा, चाहे आप 90 निकलवा लो मेरे से तो मैं 900 बता दूंगा। ये तो बड़ा ही सिंपल है बात। लेकिन जब मैं आपको 100 परसेंट कैपेसिटी ना बताऊं और आपको एक सर्टेन कैपेसिटी पे सर्टेन यूनिट बता दूं, तो आपको निकालने को बोलूं तो वो निकालना बड़ा आसान है, निकाल सकते हो। चलो टेस्ट करें आपके नॉलेज का। मान लो मेरे 300 यूनिट बनते हैं, यूनिट बनते हैं 60 परसेंट कैपेसिटी पे, और मुझे 80 परसेंट कैपेसिटी पे कितने यूनिट बनाने होंगे बताइए। 80 परसेंट कैपेसिटी पे कितने यूनिट बनाने होंगे बताइए, जल्दी जल्दी बताइए कमेंट में, 80 परसेंट कैपेसिटी पे कितने यूनिट बनाने होंगे। देखते हैं, बिल्कुल जवाब आना चालू हो गया, बिल्कुल सही। यानी आपने कहा सर 300 और इसको डिवाइड करिए 60 से, और चाहिए 80 पे तो इंटू करिए 80 से, तो ये आ गया आपका जवाब 400। आप सभी स्टूडेंट को समझ में आ गया कैपेसिटी कैसे निकालते हैं। और जो फिक्स कॉस्ट होता है, एक चीज और मैं बताने जा रहा हूं, जो फिक्स कॉस्ट होता है वो हमेशा 100 परसेंट कैपेसिटी के हिसाब से होता है। मान लो मैंने कहा मेरे इस जहां पे मैं क्लास ले रहा हूं 30 बच्चे की बैठने की कैपेसिटी और किराया पांच हजार रुपए है, सपोज करते हैं, तो किराया जो पांच हजार है वो 100 परसेंट कैपेसिटी का है। अब मैं दो बैठा हूं तब भी पांच हजार है, और दस बैठा हूं तब भी पांच हजार है, और तीस बैठा हूं तब भी पांच हजार होगा। ठीक है, चलो बहुत सारे बच्चों को मैं ये भी कहना चाहूंगा कि बहुत सारे बच्चे को ना यही नहीं पता कि उनके पास मैनेजमेंट अकाउंट है, और मैनेजमेंट अकाउंट थ्योरी है प्रैक्टिकल। भैया ये फुल्ली प्रैक्टिकल है, हर बच्चों को बोलना चाहूंगा डिले मत करना, नहीं तो ले डूबेगा आपको कोई ना कोई सब्जेक्ट। सेमेस्टर पांच है और बहुत रिस्की में चल रहे हो आप एक तरीके से। जो बच्चे सोच रहे हैं बाद में कि देखेंगे, वैसे कॉलेज जो जा रहे हैं बच्चे उनको तो पता चल गया है, लेकिन sol वाले बच्चे तो बहुत ज्यादा अभी नींद में हैं। चलिए चलिए आइए अब देख लेते हैं वेरिएबल कॉस्ट में क्या क्या हो सकता है। मटेरियल हो सकता है, लेबर हो सकता है, ओवरहेड हो सकता है। और मैं बताऊं तो ये कॉस्ट का ही एडवांस वर्जन होता है हमारा मैनेजमेंट अकाउंट। हालांकि ये अलग-अलग ज्यादा सिलेबस की वजह से कर दिया जाता है, तो आपको ओवरहेड भी ऐसा कोई आपके लिए नए वर्ड नहीं होंगे, क्योंकि कॉस्ट अकाउंट सेमेस्टर चार में आप पढ़ चुके हो, लेबर भी पढ़ चुके हो, और अदर एक्सपेंस हो सकता है कोई।
तो जितने परसेंट कैपेसिटी पे हो उतने परसेंट पे आप क्या करोगे, निकाल लोगे, ठीक है। और इसके बाद हम बात करें सेमी। सेमी का मतलब कुछ पार्ट फिक्स और कुछ पार्ट वेरिएबल। इसमें ओवरहेड ज्यादातर आता है। मैं एक एग्जांपल के तौर पे ले रहा हूं, क्या आता है ज्यादातर, ओवरहेड आता है। फिक्स में क्या क्या आ जाता है सर? फिक्स के अंदर आ जाता है डेप्रीशिएशन आ जाता है, या रेंट आ जाएगा एंड एक्सेट्रा। डेप्रीशिएशन आ गया, रेंट आ गया, एक्सेट्रा। इसको करने के दो तरीके हैं। एक तो इसका यहां टोटल कर लो ए पार्ट, इसका यहां टोटल कर लो बी पार्ट, इसका यहां टोटल कर लो और आ जाएगा ये, ये आ जाएगा हमारा सी पार्ट, तीनों का टोटल। टोटल कॉस्ट कैसे निकालोगे? ए प्लस ये आ जाएगा हमारा टोटल कॉस्ट। या फिर यहां बीच में आप टोटल ना करो, एक ही साथ सबका टोटल कर दो, तब भी आ जाएगा आपका टोटल कॉस्ट। आपके बुक के अंदर बहुत बच्चे बुक का लिंक पूछते हैं, तो लिंक मैं इस मारे नहीं दे रहा, कहीं आपको लिंक दूं और वहां पुरानी बुक निकल जाए तो आप परेशान हो गए, सर क्या लिंक दे दिया आपने। पता नहीं फॉर्मेट बनाया नहीं बनाया आपके बुक में। टोटल नहीं किया, लास्ट में ही करेंगे। टोटल नहीं किया, लास्ट में ही करेंगे। तो हम भी ऐसा कर लेते हैं, एक साथ ही कर देंगे फिर, फर्क कुछ नहीं पड़ता भैया, अपनी अपनी मर्जी है, अपनी अपनी इच्छा है। और एक मजे की बात बताऊं, मान लो ये इंफॉर्मेशन आपको दे रखा होगा, मतलब सर ये पूरा बना के दे रखा होगा आपको, ये बना के, और बोलेगा आप नब्बे पे बना के दिखाओ, फिर बोलेगा आप किस पे बना के दिखाओ, बोलेगा पैंसठ पे बना के दिखाओ, बोलेगा चालीस पे बना के दिखाओ, और इसी खर्चों की मदद से अपने आप कैलकुलेट करके बनाना पड़ेगा। इसलिए इसका नाम है फ्लेक्सिबल, मतलब आप से किसी लेवल का बना ले, आप बना सकते हो उसके बारे में बजट। तो ये आपको दे रखा होगा और आगे आपसे क्या करेंगे, ये बनवा लेंगे अपने हिसाब से। जब बनवाएंगे तो आप इधर भी और इसी की मदद से, पहले वाले की मदद से आप सारी की सारी कैलकुलेशन कर लेंगे और आप टोटल कॉस्ट एक निकाल के बता देंगे। और जब ये निकाल के बता देते हैं तो that is production, आपका Flexible Budget हो गया। और मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है बजट के अंदर, एग्जाम में 90% चांस है कि यही बजट आता है, पूछा ही ये जाता है। तो आपके खर्चों को मैंने तीन कैटेगरी में बांट दिया। अगर सेमी वेरिएबल नहीं है तो खर्चे दो ही कैटेगरी में बटेंगे, कौन से, वेरिएबल और फिक्स। और इन सभी को जोड़ दो तो क्या बन जाएगा, टोटल कॉस्ट। और टोटल कॉस्ट ही एग्जामिनर आपसे पूछेगा। इसमें कई बार प्रॉफिट पूछ सकता है, तो हर लेवल का आपको सेल दे देगा, टोटल कॉस्ट पता है, सेल पता है, क्योंकि प्रॉफिट कैसे निकालोगे, profit is equal to sales minus में टोटल कॉस्ट, क्या निकल जाएगा आपका प्रॉफिट। अगर पूछ लिया जाए तो बता देंगे। चलिए सर, इस पे जब तक हम क्वेश्चन को नहीं देखेंगे करके ना, ट्राई नहीं करेंगे, तब तक हमें समझ में नहीं आने वाला है। ये पहला ही क्वेश्चन, अरे यार इसने प्रॉब्लम लगा दिया है। पहला ही क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन पढ़ते हैं और बड़ा ही सिंपल सा चैप्टर है। अगर इस चैप्टर को आप देखेंगे तो आप भी बोलेंगे सर हाँ पहले वाले से तो काफी सिंपल है, पहले वाले तो बहुत सारी चीजें थी, लेकिन इसके अंदर परेशानी आएगी तो एकदम टफ वाली परेशानी आएगी, और सिंपल है तो एकदम ही सिंपल है। देखिए क्या कहता है, प्रिपेयर Flexible Budget और following overhead rate base direct labour hour 50%, 60% and 70% capacity पे बनाना है। यानी आपको एक कैपेसिटी एक तो 50% पे बनाना है, 60%, 70 और 60% पे हम आपको सारी जानकारी दे रहे हैं। यानी 60% पे तो खुद ही बना के दे रहा है, ये bcom में पूछा गया क्वेश्चन है। 60% पे इन्होंने कहा कि भैया हम आपको दे रहे हैं इनडायरेक्ट मटेरियल, तो आप इसको ही किसमें कन्वर्ट करो 50 पे, इसको ही किसमें कन्वर्ट करो 70 पे। हम आपको दे रहे हैं इनडायरेक्ट लेबर, मटीरियल और लेबर दोनों कौन से हैं, वेरिएबल और वेरिएबल, मैं वेरिएबल लगाता जा रहा हूं। सेमी वेरिएबल देखो कितना समझदार एग्जामिनर बोलता है, हम आप बच्चे परेशान नहीं करूंगा मैं आपको। सेमी वेरिएबल भी हम आपको अलग से कैटेगराइज कर देते हैं। इसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी 40% और 60% वेरिएबल है, यानी इसमें आपके दोनों चीजें हैं। 40% हिस्सा फिक्स रहेगा और 60% क्या रहेगा, और यहाँ पे 80% हिस्सा रिपेयर में फिक्स है और 20% वेरिएबल है। तो ये देखो दोनों आ गया। तीसरा कहता है भैया फिक्स भी बता रहे हैं, आप अपना दिमाग मत लगाओ, हम लगा के बता रहे हैं। बाकी क्वेश्चन में आएंगे, ऐसा नहीं कि दिमाग लगाना ही नहीं है, लगाने को आएगा।
तो बोलता है डेप्रीशिएशन और इंश्योरेंस और सैलरी, ये तीनों हमने डाल दिया किसमें भाई साहब, ये डाल दिया। एस्टिमेट डायरेक्ट लेबर आवर दे रख दिया आपको एक लाख छियासी हजार आपके घंटे काम होंगे। कितने लेवल पे, आपके लेवल सारा सिक्सटी, सिक्सटी परसेंट लेवल को मैं एक परसेंट लेवल बोल देता हूं। आपको कैलकुलेशन किस किस पे करना पड़ेगा, एक तो फिफ्टी परसेंट कैपेसिटी पे और एक सेवेंटी परसेंट, दो कैपेसिटी पे तो आपको वर्क करना ही करना पड़ेगा ना। तो चलिए, लेकिन हम तीनों करके चलेंगे ताकि हमें समझ में जल्दी से आ जाए। तो आइए प्रिपेयर करते हैं Flexible Budget। एक आपको बना के दे रखा है, बना के किस लेवल पे दे रखा है आपको सिक्सटी, जिसको प्रेजेंट लेवल भी बोल सकते हो आप। ये सिक्सटी परसेंट पे आपको बना के गिवन है और ये है Flexible Budget। अरे सबसे पहली हेडिंग डालते हैं वेरिएबल कॉस्ट। इसके बाद अगली हेडिंग कौन सी है, वेरिएबल कॉस्ट के बाद सेम वेरिएबल तीन ही है तो आ जाएगा सेमी वेरिएबल। इसके बाद आ जाओ फिक्स। आते हैं। सबसे पहले है वेरिएबल ओवरहेड, सॉरी मटीरियल, और मटीरियल कहता है आपका कितने, छह हजार, और आपको बनाना है और बनाना है तो आपका देखो अगर आपका साठ परसेंट लेवल दे रखा है और छह हजार दे रखा हो तो आप पचास परसेंट पे बड़े आसानी से निकाल सकते हो। कैसे निकालोगे, छह हजार जैसे आप यूनिट निकाल रहे थे, डिवाइड किससे करोगे सिक्सटी, और इनटू में किससे करोगे पचास, यानी कितने आ गए पाँच हजार। तो आप देखो यहाँ पे भी निकाल पाए हो कितना, और सत्तर पे पूछूं तब भी निकाल सकते हो। कैसे निकालोगे, सत्तर पे पूछूं तो, तो आप निकालोगे भैया बेस को पकड़ लो छह हजार, डिवाइडेड बाय साठ और इंटू सत्तर, तो ये आ जाएगा हमारा सात हजार। तो ये आ गया हमारा सेवन थाउजेंड इनडायरेक्ट मटेरियल। उसके बाद आ गया लेबर। लेबर आपको देता है अठारह हजार, तो लेबर की हम बात करें तो कैसे निकालेंगे आप लेबर? लेबर आपको पचास परसेंट कैपेसिटी पे चाहिए, तो अठारह हजार कितने परसेंट कैपेसिटी पे है? साठ परसेंट कैपेसिटी पे, और चाहिए कितने पे? पचास पे, तो कितने आ गए? तीन, पंद्रह हजार। अब जल्दी जल्दी कमेंट में बताओ सत्तर पे कितना होगा, कमेंट में बताओ सत्तर पे कितना होगा, सत्तर परसेंट पे कितना होगा, कमेंट में बताइए फटाफट। इक्कीस हजार, अर्नब का जवाब आ गया। ये कितना होने वाला है? ट्वेंटी वन थाउजेंड यानी इक्कीस हजार। अब इसके बाद और कुछ भी है क्या? नहीं है सर, टोटल हम कर नहीं रहे यहाँ पे, तो इसको थोड़ा सा ऊपर खिसका देते हैं ताकि हमें आराम से अच्छे से लिखने में दिक्कत ना हो। चलो अब सेमी वेरिएबल में सबसे पहला है इलेक्ट्रिसिटी। एक तो पहले लेंगे वेरिएबल और लेंगे फिक्स, ऐसे अलग करना पड़ेगा आपको। यहाँ पे वेरिएबल अलग यहीं पे लिखना पड़ेगा और फिक्स कितने परसेंट कहता है? फोर्टी परसेंट हमारा, तो बारह हजार फिक्स, और वेरिएबल कितना कहता है? सिक्सटी परसेंट वेरिएबल, तो तीस इंटू छः अठारह हजार वेरिएबल। साहब फिक्स जो है वो तो क्या रहेगा, समझिए बात को, फिक्स ही रहेगा। अब वेरिएबल का आपका निकालना है, तो अगर आपको पता है सिक्सटी परसेंट पे अठारह हजार है तो फिफ्टी परसेंट पे क्या होगा? फिफ्टी परसेंट पे पंद्रह हजार। वैसे मैंने पहले निकाल रखा था इस टाइप का कैलकुलेशन, इसलिए पता चल गया। अब सत्तर परसेंट पे कितना आएगा? इक्कीस हजार। दूसरा मैं अब आपको निकालने को दूंगा। इसके बाद रिपेयर है। अब हम रिपेयर की बात करें तो रिपेयर में सबसे पहले हमारा है तीन हजार का एट्टी परसेंट फिक्स। पहले वेरिएबल ले लो फिर फिक्स ले लो। फिक्स एट्टी परसेंट तो चौबीस सौ, और वेरिएबल हो गया ट्वेंटी तो छह सौ। अब मुझे कमेंट में बताइए यहां पे फिक्स क्या होगा और यहां पे फिक्स क्या होगा, कमेंट में बताइए, कमेंट में बताइए। अगर आपको समझ में आया तो आप बता देंगे। अगले लेवल पे फिक्स क्या होगा और यहां फिक्स क्या होगा, जल्दी जल्दी कमेंट में बता दीजिए आप।
जितने बच्चे लाइव, देखो हर किसी के लिए पहली क्लास और हर किसी के लिए जीरो क्लास, क्योंकि शुरू से ही चल रहा है। तो जितने बच्चे वो कैलकुलेशन करें साथ के साथ, जो भी डाउट है पूछें। 500 और 700 हैं, मैं इसका पूछ रहा हूं, ये फिक्स वाला बताइए, ये फिक्स वाला यहाँ पे क्या लिखूं मैं और यहाँ पे क्या लिखूं मैं? फिक्स वाले एक्सपेंस की बात कर रहा हूं मैं, अभी तो वेरिएबल तो पूछा ही नहीं। तो अनन्या का जवाब आ गया 2400, नेहा का जवाब आ गया 2400। तो ये जवाब है सर 2400 और बिल्कुल आप सभी ने सही दिया है, क्योंकि फिक्स तो भैया फिक्स है। और ये आ गया 2400, ये आ जाएगा आपका 500, कुछ बच्चों ने जवाब दे भी दिया था, और ये आ जाएगा हमारा 700। कैसे आएगा मैं यहाँ बता देता हूँ एक बार, क्योंकि हमारा 600 खर्चा है 60% कैपेसिटी पे और 50 पे चाहिए, तो ऐसे डिवाइड करके आ जाएगा हमारा 500। ठीक है, 500। चलिए अब आ जाते हैं डेप्रीशिएशन। डेप्रीशिएशन कौन सा कॉस्ट है भाई? डेप्रीशिएशन कौन सा कॉस्ट है सर? फिक्स है ये तो। तो चलो डेप्रीशिएशन जवाब दो, डेप्रीशिएशन क्या आएगा? डेप्रीशिएशन में बताओ, मैंने पहले लेवल का बता दिया 16,000, हर एक लेवल पे कितना कितना आएगा डेप्रीशिएशन? हर एक लेवल पे डेप्रीशिएशन कितने कितने आएंगे? 50% कैपेसिटी पे डेप्रीशिएशन क्या आएगा? 60-70% कैपेसिटी पे डेप्रीशिएशन क्या आएगा बताइए सर? 16,500 ही आएगा सर, 16,500 ही आएगा और 16,500। डेप्रीशिएशन के बाद इंश्योरेंस, सर इंश्योरेंस आएगा आपका 4500, 4500 एंड 4500। इसके बाद सैलरी, सैलरी आ गया आपका 15,000, 15,000, 15,000। अब मुझे आपको सिंपल सी एक बात बतानी है, और क्या बतानी है सर? That is TC बतानी है आपको। टीसी मतलब टोटल कॉस्ट, टोटल कॉस्ट कैसे निकालोगे? सबको ऐड कर दोगे, सबको ऐड कर दोगे टीसी निकालने के लिए। बताओ फटाफट पहले लेवल का क्या आ रहा है?
बताइए टोटल कॉस्ट पहले लेवल पे क्या है? कैलकुलेटर बताओ फटाफट। 90 दूसरे लेवल पे, सेकंड लेवल पे 93 सही जवाब है जिन बच्चों का आ रहा है। 85, 85, 900, 900, 85, 900। तीसरे लेवल पे 100। सवाल क्या पूछता है, वैसे तो बन गया, तैयार हो गया, लेकिन इसमें कहता है prepare flexible budget and overhead dynamic from the following data, ascertain overhead rates. Overhead rate का फॉर्मूला क्या होता है? आप यहाँ पे लिखोगे टोटल कॉस्ट डिवाइडेड बाय, अब किस ओवरहेड पे पूछ रहा है, direct labour, divided by direct labour hour. ये फॉर्मूला बन गया total cost divided by direct labour hour. तो पहले केस के अंदर आपको दे रखा है आवर, लेबर आवर दे रखा है कितना, 186। तो इनके बीच में डिवाइड कर दो बस, तो क्या आ जाएगा रेट। रेट क्या निकालोगे बताओ? पहले केस में डिवाइड करो, दूसरे का लेबर आवर भी निकाल के आपको ही बताना है। डिवाइड क्या करो, रेट क्या आ रहा है 0.5। अब इसका लेबर आवर, ये लेबर आवर कितने परसेंट कैपेसिटी पे है सर? 60% कैपेसिटी पे है। तो आपको 50% कैपेसिटी पे क्या आवर होगा, क्या खुद कैलकुलेट कर पाओगे आप? 50% कैपेसिटी पे बताओ क्या लेबर होगा, बताइए 50% कैपेसिटी पे क्या लेबर आवर होगा? 1,55,000। अगर आपको आवर पता चल गया तो डिवाइड करके आप ये भी बता दोगे मुझे। और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पता है 15 नंबर का आएगा, 0 पॉइंट। चलिए अब इसका भी आपको परसेंटेज बताना है।
कैसे निकाल रहे हैं पता है ना? 186 डिवाइडेड बाय 60 इंटू में 70, दो लाख सत्रह हजार, और डिवाइड करोगे तो 0.46। ये लो जी हमारा आंसर हो गया कंप्लीट। और दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर bcom में ये सवाल पूछा जा चुका है। कब पूछा गया ईयर नहीं लिखा, आपके बुक का पहला क्वेश्चन, और ये था Flexible Budget जो कि हम कर रहे हैं। Flexible Budget में और भी चीजें आगे चैलेंज आएँगी धीरे धीरे, लेकिन पहले आपको बेसिक फॉर्मेट के हिसाब से मैंने समझा दिया, जिसमें किसी बच्चे को कोई दिक्कत है तो आप पूछ सकते हैं। ये कर लेंगे कैसे? खुशी का कहना है सर कैसे? अब क्या पूछ रहे हो खुशी, एक बार वॉइस आप सभी के साथ में ना एक ना वॉइस का बटन है हैंड रेज का, आप रेज करेंगे तो आप मेरे से पूछेंगे तो मैं एक एक चीज आपको अच्छे से बता दूँगा। और आप पूछ लीजिए क्लास के अंदर, बेहतर है इंस्टेंट ऑफ के मन में डाउट रखें आप। खुशी हैंड रेज कर लीजिए और क्या पॉइंट्स है उसी पॉइंट को पूछ लीजिए, मैं डायरेक्ट बता दूँगा आपको। चलिए बताइए खुशी, किस पॉइंट पे डाउट है आपका?
सर ये लास्ट वाला कैसे करा है?
लास्ट वाला आप ये रेट पूछ रहे हो?
जी सर, रेट और ये लेबर our.
Our देखो लेबर आवर ना आपको मैं यहाँ करके दिखाता हूँ। लेबर आवर जो हमने निकाला ना 60% कैपेसिटी पे आपको पहले से दे रखा था 186, ठीक है। और इसके बाद हमें अब चाहिए 50% कैपेसिटी पे, तो 186 डिवाइडेड बाय 60 और इंटू 50, जैसे हर बार निकाल रहे थे, तो ये आ गया 155। समझ में आई ये वाली बात? अब अगला कैसे निकालोगे 70 पे? 70 पे आप निकालोगे 186 डिवाइडेड बाय, बताओ क्या करें, बताइए, 60 और इंटू 70 आ जाएगा ये। अब ये कैसे आया, अब रेट कैसे आया? रेट 93,000 को आपने डिवाइड कर दिया किससे, 186,000 से। जैसे ही आपने डिवाइड किया तो आपका ये रेट भी आ गया। क्लियर? चलिए ठीक है। और किसी स्टूडेंट का कोई डाउट, किसी बच्चे का कोई डाउट? आप एक बार इसको नोट कर लीजिए, क्योंकि मैं आगे और एक क्वेश्चन होमवर्क में दूँगा जरूर आपको मैं इस बेस पे। आ, अभी नहीं दे सकता क्योंकि कॉम्प्लिकेशन बढ़ जाएगा। पहले आप इसको एक बार नोट कर लीजिए फॉर्मेट को, तो बेहतर रहेगा। पहली क्लास में आप चीज़ों को नोट कर लीजिए साथ के साथ तो ठीक रहेगा। पीडीएफ के अंदर देखता हूँ, मेरे ना थोड़े से बच्चे लापरवाह टाइप के हो जाते हैं, पीडीएफ से नोट करेंगे, आप अभी नोट करिए इसको क्लास में।